जय श्री राम। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कब है दशहरा, ऐसे कौन से खास उपाय हैं जिन्हें आप दशहरा के दिन करके अपने जीवन के कष्टों को दूर कर सकते हैं, किसी लंबे समय से चली आ रही परेशानी, दुख को दूर कर सकते हैं, अपनी हर मनोकामना पूरी कर सकते हैं और दशहरा के दिन माता लक्ष्मी की असीम कृपा और सुख समृद्धि पा सकते हैं। साथ ही अपने सौभाग्य को भी बढ़ा सकते हैं। साथ ही हम आपको बताएंगे कि क्या होगी दशहरा के दिन की पूजा विधि और पूजा के शुभ मुहूर्त। ये सब जानना है तो वीडियो अंत तक अवश्य देखें। शारदीय नवरात्रि खत्म होते ही दसवें दिन विजयादशमी यानी दशहरा का पर्व मनाया जाता है। बुराई पर अच्छाई की जीत के इस त्योहार को पूरे देश में बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। ये पर्व आश्विन मास की शुक्ल पक्ष की दशमी को आता है। इस दिन प्रभु श्री राम ने लंकापति रावण का वध किया था। इसके अलावा इसी दिन मां दुर्गा ने महिषासुर नाम के असुर का वध भी किया था, इसलिए इस दिन को विजयदशमी के नाम से भी जाना जाता है। हर साल इस दिन रावण का पुतला बनाकर फूंका भी जाता है। इस बार आश्विन मास की दशमी तिथि की शुरुआत 12 अक्टूबर सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट से होगी और दशमी तिथि का समापन 13 अक्टूबर सुबह नौ बजकर आठ मिनट पर होगा। ऐसे में दशहरा का पर्व 12 अक्टूबर को ही मनाया जाएगा। इस दिन अपराह्न की पूजा का समय दोपहर एक बजकर सत्रह मिनट से लेकर तीन बजकर पैंतीस मिनट तक है। विजयादशमी पूजा का शुभ मुहूर्त दोपहर दो बजकर दो मिनट से दोपहर दो बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग छियालीस मिनट तक रहेगी। आपको इसी शुभ मुहूर्त में दशहरा की पूजा करनी है। आइए अब जानते हैं दशहरा के दिन की पूरी पूजा विधि। दशहरा की पूजा के लिए आपको गाय का गोबर, दीपक, धूप व बत्ती, जनेऊ, रोली, मोली, चावल, कुमकुम और चंदन आदि सामग्री की आवश्यकता होगी। अभिजीत मुहूर्त में ही विजयादशमी की पूजा अर्चना करना शुभ माना जाता है। हमेशा ईशान कोण में दशहरा पूजन करें। पूजा स्थान को पहले गंगा जल से पवित्र करें। इसके बाद कमल की पंखुड़ियों से अष्टतल बनाएं। इसके बाद देवी अपराजिता, भगवान श्री राम और माता सीता से सुख समृद्धि की मनोकामना करें। अब अष्टदल के बीच में अपराजिताय नमः इस मंत्र का जाप करें और मां दुर्गा के साथ भगवान श्री राम की पूजा करें। अब रोली, अक्षत, फूल आदि की पूजा सामग्री मां दुर्गा और भगवान श्री राम को चढ़ाएं। आप भगवान श्री राम और माता रानी के साथ इस दिन हनुमान जी की भी पूजा कर सकते हैं। ऐसा करना अत्यंत शुभ होगा। अब श्री राम और माता दुर्गा की आरती करें और जयकारे भी लगाएं। अगर आप इस दिन बही खाते या शस्त्रों की पूजा कर रही हैं तो पूजा स्थल पर इन चीजों को भी रख दें और इन पर भी रोली व अक्षत लगाएं। अब भगवान को भोग अर्पित करें। याद रहे, ये भोग घर पर बिना प्याज लहसुन के बने हुए और सात्विक ही होने चाहिए। ये भोग मीठे या नमकीन दोनों ही हो सकते हैं। साथ ही इस दिन आप भगवान को मिठाइयों और फलों का भोग भी लगा सकते हैं।
पूजा पूर्ण होने से पूर्व माता की आरती करें। भगवान से पूजा के दौरान जाने अनजाने में आपसे हुई सभी गलतियों की माफी अवश्य मांगे और फिर भगवान को लगाए गए भोग को प्रसाद के रूप में बांटे। दशहरा के दिन मांगलिक कार्य जैसे किसी नए काम की शुरुआत करना, वाहन आभूषण आदि सामान खरीदना अत्यंत ही शुभ माना जाता है, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। दशहरा के दिन अपनी स्थिति के अनुसार दान दक्षिणा दें और गरीबों को भोजन अवश्य कराने का प्रयास करें। ऐसी और जरूरी जानकारियों और व्रत कथाओं के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।